हेलो साथे हरू, वैलकम टू माई यूटूज चाइनल एदी तापाई हरू मेरो चाइनल मा नाया हुनू उन्चा बने किर्पिया चाइनल लाई सब्सक्राइब गरनू होला आजा मातापाई हरू लाई मानो महाकाब को ब्याख्या विसले सड रातेश का कथा बस्तू को बाचन गड़ने गई रहे को छू मानो महाकाब मोद नाथ प्रासरित ले 2023 साल मा परकासित गरे को समाजिक विसे बस्तू मा अधारित महाकाब हो इस महाकाब साही नेपाल मा नेपाल को समाज मा इस्थापित रहिये का बर्गिये भेद को बारे मा चित्रड गरिये को छा नेपाल मा हमरो समाज मा चाहीं बिदमान रहे का बर्गिये भेद तथा माथिलो बर्ग बाटा गरने सोसड दमान अन्याय अत्याचार को चितरड गरिये को छा आपनों बर्गिये उच्चता का आडमा गरिये का मानों हिन्सा किरिय कलाप को यथात चितरड उतारदाई पीडित बर्ग परती सहन भूती सहीत समाजिक चेतना राजागराड को संदेश दिनू अन्याय अत्याचार सहन बाद भाय का चान बने ती मान्चे हरूलाई सच्चा मानों हुने भन्ने देखाऊने सोही अनुरूप महाकाब को कथा बस्तु पात्र परबेश जीवन दर्शन चैन गरी महाकाब को संद्रचना त्यार गरिये को चार। सब बंदा पहला चाहिं यसका कथा बस्तु लाई सुरूगरम कथा बस्तु यसको चाहिं मानों महाकाब पस्मी नेपाल को पहाडी गाउं लाई मुख परबेश बनाए रा लेखिये को महाकाब हो। कब मा चाहिं कबी परास्रित ले यस महाकाब मा नेपाली समाज को गरामीड छेतर मा हुने ना हुने सकने घटना लाई कथा बस्तु का रूप मा छनोट गरिये का चान। यस मा समाजिक बिकिर्ती बिसंगती ओयम अन्या यत्या चाहर सोशड दमन उत्पिर्ण आदिलाई कथा बस्तु मा अधारित बनाईये को चा। समाज को समाजिक परमपरा रिती रिवाज का कारले गरदा ठाटो बाटो रासोशक समानती द्वारा एपीये का निम्न बर्गिये गरीब विपन बर्ग का मानी सरू के कस्ता दुख कस्ट पीडा पाउदेचन बनने कूरा लाई महा काब मा रामरू संगा देखाईये को सोशक रा सोसीत गरी दुबई बर्गमा मानी सरू समाज मा रहने गरिये का सोशक ले सोसीत गरीये को अनिया यत्यचार बेफार लाई कथा बस्तू का रूमा चणोट गरी परभाकारी रूमा परस्तूद गरीये को चा। गाउं को मुखिया गजानन लेकाले मोहन सरीता पुतली आदिलाई गरिये को अन्याय रात्याचार परस्तुत कभीत महाकाब को कथा बस्तु का रुमा आये को छा बिकरम संबन्द 2022 साल को नेपाली गरामीड समाज लाई परवेश बनाये को हुना ले एक तांतरी के जहनिये राडा सासन को अत्याचारी प्राबिर्ती को अवा से से आजई जीवित भाईयो भनने कुरा लाई महाकाब ले संकेत गरिये को छा दिन भर साहु को काम जोतिये रा पनी बिहाना बेलुका को छाक टारने धैधो भाईये को काले भितर चाहीं उबजीये को मान भिये आस्तितत बोधनाई महाकाब को प्ररम विबिन्दुगो साहु को काम गरे रा मातरई जिन्दगी को गुजारा ना चलने महसूस गरे रा काले लेते हां बाटा भागने अठोट गर चाहीं घर परिवार संगा छीटाई फरकने बाच गरे रा चाहीं बिदेश तर्फ लाग चा बिदेश मा धेरै दुखा कष्ट गरे रा दुई बर्ष मा 600 रुपिया जम्मा गरे रा चाहीं अपनो चाहीं घर परकन चा दुई बर्ष को अंतराल पची घर मा फरकता परिवारी के मिलन भाये पनी खुशियाली चाहूने ना सके पची जिग्यासू भुदय चाहीं निरा आसा को कारण सोध ज़न मुखिया को कुरीरता रायन्याय को कारण नई उनी हरू मा खुशी को संचार हुने ना सके को कुछा काले ले उनी हरू बाटा बूझ दै चाहू भूझ चाहू रा काँची लाई जूठो तामा सोखे मा चाहीं चाहीं चाहपा गराईएको रा पुत मा भाऊनुना ले, पर्ति सोद, को भाऊना ले काले ले मुखिया संघाचाई, बदला लिनुच, उसले गजानन मुखिया को जानाई, αटोपने काठी दिनुच दिनुच, भने रभांच, गजानन ले पनी पनी काले माती अत्ती करण शड गरुच च गजानन को लाटी परहार द्वार चाहई। विम्या हत्या हुँच् electricStay, काले को हत्या गरेपछी गजानन ले लेकरनac kkahmik also and कौमी दमाई हरूल को सहता मा सहियोग मा काले लाई गाडी दिंच्च्च, गोसस्पना आद जा करना दाए लोबल sp semaines, सहयोग गर्दे छान। यस परकार चाहिं सम्मान इस्थर का मानी सरू बाटाई सहयोग ना पाए पची मिरही बन दे छा। काले लाई गाडी सके पची रा घर मा चाहिं स्वासित सांती गरी रा चाहिं घर खुईये पनी पुतली को गर्ब को चिंता लेगाजा नन लाई पीरो पाल चा। रा केही दिन पची सुथकेरी भायरा चाहिं छोरा जनमाए की पुतली लाई नजीक बाटा नियाले को मुखिया ले चाहिं पुतली को हत्या गराव चा। रा अपराधिक समुबाटा साहिं सायोग लिये रा हत्या गराए की पुतली लाई नव जाते सीसू सहीते खुलसा पारी को जंगल मा फालने लगाऊ चा। एसाई करम मा गजानन की जेठी सीरी माती सरीता ले जंगल मा सोतार काटने जादै यवटा चाहिं बिसम लास माती जीवित बालक रोये को देख छिने। तेस पच्छी एस परकार को बिसम दिरिश्य को भाये भीत शरीता ले उक्त बालक लाई लिये रा घर घर आउचिन। आ फूले चाहिं मारने लागे को फेकिये को लास को बच्चा बोकेरा चाहिं घर आये की सरीता परती गजानन अक्रोशित हुन चा रा तेसलाई फालने अदेश दिन चा। निर्दिये गजानन को अदेश लाई आ सुईकार गरे की सरीता घर बाटा बाहर बाहर दिन चीन। रा घर बाटा चाहिं बाहरी ये के सरीता को भेट आपनो काख को एक मात्र बच्चा मरे को छटपटाई रहेका लूरे रा ठूली केटी संगा चाहिं भेट हुन चा। रा ठूली केटी को इस्थान पान बटा बच्चा मोहन ले जीवन परातगर छा, मोहन लाई जीवन दीने करम मा सरीता ले अचानक अनेक परकार का समाजिक लांचना रा नीर तिरिसकार लाई सहन छिन, रातेस पछी ढोकरा हरुको सहता मा चाहीं बटावलो बटावली तिरा लाग छिन, उनी बटावली तिरा फेरी लाग छिन, नव जाते सीसुलाई जीवन दीने राखाद्यान को खोजी मा बटावली लागे की सरीता ले बटावली को तिनाव किनार मा बालुगा को बिछावना रा ढूंगा को सिरानी लगाए रा सूते की सूत छिन, उता चाहिं सात वटा छोरा जन्मावदा पनी छोरी ना जन्मे को सरीता परती आ संतुष्ट हुने ना सके को गजानन ले बाक आकरी की सोरी अरकी की सोरी लाई बीहे गरे रा चाहिं खुशी साथ बसाव दे चा, रा उनी हरु खुशी संगा गजानन ले रा अरकी यूती संगा खुशी संगा बसे को हुन छा, खोला को किनार मां पंदरा दिन को सिसू लाई बसे की सरीता लाई माने सरूले अपमानी ते रा आमान भीय ब्योहर गरे रा बौला ही भांदाई लाखेट छान, इस परकार को ले एक जना बालक लाई नया जीवन दिने का लागी अनेक कश्ट रठक कर खाये की सरीता ले अरकों को जुठियान सहेरने भारी बोकने भाडा माजने काम गरे रा चाही पनी बालक लाई हुरकाई रहांचिन, मोहन लाई दानव पनी होईना रा देवता पनी होईना केवाल मानव बनने आर्ती हरु दिदै दिन बिताव छेन, चाही मोहन जुन बच्चा चाही ठूलो उन्चाली तेसको नाम मोहन रागछिन, रात्यों मोहन लाई चाहें तीमी मानो पनी होईना तीमी दानो पनी होईना भनेरा तीमी देवता पनी होईना भनेरा चाहें उसलाई तीमी मानो मात्र हो भनेरा विविन्य कुरा भन्चिन रा उसलाई सही बाटो मा हिडने सिखाव चिन इस्ताराई चाहिं मोहन चाहिं ठूलो हुन्चा, रा मोहन ले पनी भारिया को जीवन सुरू गरे पाची उनी हरू एकदमे अली-अली खुसी हुन्चा, तेस पाची चाहिं उनी हरू सुखी दुखी आपनो जिन्दिगी को अगाडी बढ़ छन। रा दैबिये का कारले गर्दा, भागवान को कारले गर्दा कुनेई कुदिरिष्ट पनी सोचने होच निर्दोस अन्यायको मा परेका मातरी परदेशन। रा यस्ताईमा चाहिं तिनाव नदीमा आये की बाढ़ी को बाढ़ी ले साहु को भारी संगाई, बागे रा चाहिं सरीता को मिरित्तु हुन्चा, रा बोद्ध मोहन आसाहायक रा टुहुरू बनने पोग्चा। मोहन चाहिं एकदमाई आसाहायक बनी हालचा, आमा शरीता को मिरित्तु ले बिलकुल मोहन त्यो ठाउँ छोडे रा बिदेश निया निरड़ाय गर्देचा, बिदेश चीरा जाने को लागी निरड़ाय गर्चा, एस्तामा चाहिं काट को खुट्टा लगायो को बुढ़ो लाउरे संगा चाहिं मोहन को भेठुन चा, हिंसा युगत बाता ब्रड़ को बिदेश को जीवन बारे माँ चाहिं बिशम कथा सुनाए पची मोहन ले नेपाल मा बसने पर्तिग्या गर्चा, पुन्न चाहिं भारिया बने रापनो जीवन को यात्तराला या गाडी बढ़ा पनी ज्याला पाउदैना रा डाकू को अपराध मा चाहिं पकराओ परेरा चाहिं साथ दिन को काराबास मा सजा भोग चा, रायस परकार को दोस दैबिये तथा मान बिये पीडा को सिकार बने को मोहन जिंदगी देखे चाहिं दिख कहुन चा, रा सांती को खोजी मा रे सुं रे सुंगा को जंगल तरफ लाग चा, रे सुंगा मा महारिशी जेस्तो बुद्ध किर्शक संगा भेट भाय पची उनी बाटा चाहिं प्राप्त आउप देश वें मान आउता बिरुद्ध संगर सगरने परेडा बाटा उसको मन सित मान सिकता मा चाहिं परिवारता ना उच रा देश समाज मान आउता का लागी संगर सगरने निरड़े पुद्ध चा, एस्ताई मा चाहिं कुनई एक दिन सपना मा चंदर लोक पुगे को उसले चाहिं धर्ती मा युद्ध मा चाउने हरुलाई, एही ठाउं चाहिं ना भनी, चंदर लोक को घिरडा रातिरिसकार गर चाहिं या शरी चाहिं बुद्ध किर्शक को उब्देश वयम सपना बाटा प्राप्त संदेश का अधार मा मोहन सांती रा आहिंसा को खोजी मा बुद्ध को जन में इस्थालूंबनी तर्फ लाग देशा, तेहां चाहिं उसको बुद्ध संका संसार मा व्यापित हिंसा आत गर्देशा, तरा बुद्ध को मन्याओता का काराले गर्दा आपुले अधोनिक युग राग अनकुल को बुद्धी अथवा बुद्ध जनमाउने सपना देखेरा चाहिं पुन्न भारिया जीवन तर्फ फरकांचा, उचाहिं आपनो अधोनिक युग मा चाहिं बुद्ध भवनने को लागी फेरी आपनो भारिया जीवन मा उफरकांचा, सन्यासिवाटा, एक दिन एक जना बिद्यार्थी इवक को भारी बोकेरा चाहिं हिडने करमा मोहन को संभू संगा भेठ हुनचा, आपनो चाहिं दुख पूड जीवन का कहानी सुनावने करमा, उसले चाहिं पसीना रा मान्यावता को मुल्ले बताईये को संभूले उसलाई चीन्ने खोचा, रा मोहन को दुख पूड जीवन का था सुने को संभूले आपनो दाजु भाये को थाहा पाऊचा, रा उसले जीवन मा पाये का दुख कश्ट रा न्या यत्याचार का काराले गर्दा, इव संभू आपनो भूबा परती अक्रोशित हुँचा राव उसे परती अक्रोशित भायरा गजा नन्न को हत्या गरने बदला लीने चाहिं परते ग्यां गर चा मोहन ले संभूलाई समझाओ दै बेक्तिलाई हुईना उसको भीत्र को कालो भावना लाई मारनू पर चा रा अत्या चारी पराविर्तिलाई मारनू पर चा कर्तब रा अदेश को बोद्ध गराव चा एस तो चाहिं अमिर्त माई बाचन सुने रा चाहिं संभूले मोहन लाही देवता भन्दा तरा मोहन आफू केवल मानो मातर भये को बताव चा एस परकार चाहिं मानो वास्तिवी के रूमा देखिये रा महा काब्ब को अंत भये को चा मानो माहा काब्ब को मुख भूब देशरू लाई एसरी परस्तूत गरने सकिन चा मानो माहा काब्ब माहा काब्ब कार मोद नाथ परासरी ते को एक उतक्रिष्ट माहा काब्ब हो परस्तूत महा काब्ब मा पहाडी छत्र मा घटे का घटना लाई आधार बनाएर चाहिं महा काब्ब कार ले संपूर नेपाली समाज को नायती के संदेश दीने खोजे का चन समाज मा धनी ठूला बड़ा भनदाई चाहिं आपनो सत्ता तेसपची सक्ती को आड मा सोजा साधा मानी सरू परती गरने अत्या चार अन्याय लाई देखाउने खोजे रापरस्तुत गरने महा काबलाई निम्न बरगिये परिवार माथी गरिये को हिंसा हरू लाई देखाएका चान अन्याय को सीमा नागे पची बेक्ती ले और को बेक्ती ले आपनो प्राड को समेत व्वास्था ना गरी परती कार अत्याय का उतरने कूरा लाई देखाउने खोजे का चा यसमा गरिये को चा बने रा अरको तीरा चाही नारी हरू माहुने कुसुम कार रा कोमल मानभीये संबेदना लाई समेत पुरुष्टी गरिये को चा एसमा चाहीं एसको यो कथा को चाहीं मुख भाव रहेको छा ठूला बड़ा मानी सरूले साना मानी सरूलाई गरे का अत्याचार अन्याय लाई मुख भीसे बस्तू को रूमा बनाएको छा एसको मुख भाव रहेको छा रा नारी हरू परती गरिये का अत्याचार हरू नारी हरू समाज मा नारी हरू लाईका स्तो क्यस्तो ब्याहार हरू गवार्शन भनेरा तेसको बारे मा चाहीं मुख तेसको बारे मा पनी भाव को रूम मा परस्तूद गरिये का सा रा मानिस चाहीं योटा मानो मात्र हो ना मानिस द्योता हो ना मानिस चाहीं कि ही सोर्ग मा जाने कुने साधू हैना मानिस मात्र यवटा की हो मानो हो कलियुक को चाही मानो बुद्ध जेस्तो मानो देश मा संदेश दीने परकार को चाही मानो हो त्यों चाहीं बुद्ध जेस्तो होईना यवटा ठाओं मा बसेरा मुर्ती मा तरह केही संदेश ना दीने भने तेस परकार को है ना, कलीक को मानो को रूम मा चाहीं, मोहन लाई लिये को छा, यसमा चाहीं सरीता उदार भाव की हुने, रा सरीता आपनो घर लाई छोडे रा, तेती संपत्ती धन दावलत लाई छोडे रा, मोहन लाई, मोहन परती चाहीं, आपनो करूडा मै दया इस्थिती हरु लाई पर्गट गरेरा तेस लाई पाले पोसड गरेरा भारी बोकेरा तेसको जीमन हरु भिताऊने भिविन्द परियास अरु गरेको पर्ष्थ यहां अरको तीरा चाहीं छोरी मात्रभाय को कारड़े गर्दा ठूला बड़ा मानी सरूले चाहीं नारी लाई हेपने और नारी लाई घर बाटा निकालने बनी परमपरा हरू रहे का चान। छोरी जन्मे को कारड़े गर्दा छोरा जन्मे दैना भने तेसलाई घर बाटा निसकाव चान। रा अन्या यत्या चार गर्दे चान। आमी मानो मात्रह हो रा अपनो देश मा जुन बेकार मान्चे अरू रहे का चान। अन्या यत्या चार गरी रहे का मान्चे अरू चान। उन्ही हरू लाई सही रास्ता मा सही बाटो मा हिडाउन। पर्शा राउनी हरू को बेहार लाई सुधार नू पर्शा बने संकेत येस कभीता मा दीने खोजिये का चान। कभीकार मोदनात प्रास्रित ले येस कभीता मा आपनू उत्किरिष्ट भावना हरू लाई प्रस्तुद गरीये का चान। कभीता मा दीने खोजिये का चान। किर्टी हरू को बर्गी करण रातेश को कथा भस्तु हरू कि यी तेश को बारे मा चाही यन्सोर कोश्चन हरू को REALLY भीडियो बनाऊने तपाई हरू बनाऊने थ्युू राता पाई हरू चाही तेशसलाई घेरे रा अग्यान लिया रा सही esta कुरा बूझने सकोष भनेरा यस वीडियो मार्फप मौ संदेश दीने खोजे कोछू